हेलो फ्रेंड्स दिवेस हेल्दी किचन में आज हम देखेंगे इस तेज गर्मी और लू से तुरंत रहत देने वाला शर्बत की रेसेपी इस चर्बत को बनाने के लिए हमें 100 ग्राम बड़ी सौफ लेना है 20 से 25 हमें काले मिर्ज लेना है 25 ग्राम बादाम लेना है एक बड़ा चमच हमें भुना हुआ जीरा लेना है इस तरह से इसे रोष्ट कर लेना है और 25 ग्राम हमें किश्मिश लेना है और शर्बत में मिठास के लिए हमें बड़ी वाली जो शक्कर होती है इसे लेना है इसे हमें मिक्सी में इसकी अलग से पावडर बना लेना है अब ह किशमिष डाल देना है बुना हुआ जीरा आठ कर लेना है और काली मिल्च अब इन सारी चिज़ों को मैं मिक्सी में अच्छे से पिसकर पाउडर बना लेना है अब हमारा बड़ी सोफ का पाउडर रिडी है आप देख सकते हो इसे इस तरह से पिस लेना है इस पाउडर को हमें जार में निकाल लेना है आप इस पाउडर को एक पहिने तक इसी तरह स्टोर रख सकते हो और इस तीज गर्मी में आप इसे जब चाहे तब इसका शर्बत बना कर इंस्टन फैमिली के साथ एंजोई कर सकते हो यह इंस्टन तूरंत लू से बचाता है और चार-पाच मिनिट में हमें गर्मी से राहाद देता है तो इस पाउडर से आप शर्बत जरूर बनाए बड़ी सौफ को पिसने के बाद बड़ी वाली शूगर को भी हमें इस तरह से पाउडर बना लेना है तो चलिए अभी हमें दो ग्लास लेना है सबसे पहले इसमें हम आईस क्यूब को डाल देंगे अब दोनों ग्लास में हमें एक एक चमच बड़ी सौफ का पाउडर डाल देना है अब दो चमच बड़ी वाली शूगर पाउडर डाल देंगे इसके बाद हमें एक एक चमच निम्बू का रस भी डाल देना है अब इस ग्लास में हमें ठंडा ठंडा पानी आट कर लेना है और उपर से हमें दो तिन आईस क्यूब और डाल देना है अब इससे थोड़ा सा हमें चला लेना है अब रेड़ी है हमारा इस तेज गर्मी और लू से बचाने वाला शर्बत आप भी इसी तरह से घर पर ट्राए कीजिए ये पीने में बहुत ही तेश्टी और तूरंट गर्मी से बचाने वाला शर्बत है तो इस गर्मियों में आप इसे जरू से जरू बनाईए अगर आपको ये रेशेपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर प्राइब कीजिए अगर नए हो तो चैनल